मौसमों का बदलाव आपकी स्किन पर सबसे ज़्यादा असर पड़ता है फेस्टिवल सीजन की भागदर के बाद आपके स्किन भी धकान मैसूस कर रही होगी इस धकान को दूर कर इसकिन की चमक वापस लाने के लिए मैं लेकर आई हूं होममेट फेस्पैक जो कुछ ही देर में आपके स्किन को फिर से पहले जैसा फ्रेश मैसूस करने में मदद करेगा यह है अंडे के जर्दी और शाहत का फेस्पैक यह उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिसकी स्किन ड्राय है अंडे की जर्दी नमी का एक बड़ा शुरूत है इसमें कॉलिस्ट्रोल भी होता है साथ ही शाहत आपकी स्किन को हाइडिरेट करता है जब आप दोनों को एक साथ अप्लाय करती है तो यह आपकी स्किन के सेल्स को पोशन देता है और आपकी स्किन को गुलो मिलता है आए जानते हैं इसे बनाने और इस्तिमाल करने का तरीका और हाँ फ्रेंस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बैल आकन को क्लिक कर सब्सक्राइब को मेरे वीडियो के नौटिफिकेशन मिल जाए इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक अंडे के जर्दी एक बड़ा चमत शाहत हल्दी एक चुटकी और गुलाब जल एर्ण तीन से पांच बुंद सभी को मिला लें अंडे के जर्दी शाहत हल्दी और बस ध्याने के आँखों में ना लगे अब इसे 15 मिनिट तक यूँ ही चेहरे पर रगा रहने दे और जब यह सुख जाए तो चेहरे को ठंडे पानी से धोले इस फेस पैक से आपके चेहरे पर कसा होगा इसके बाद किसी भी फेस वाउस का इस्तिमाल करने की जरुवत नहीं है यह फेस पैक मुहासर से निजात तो दिलाता है इसके अलावा यदि आपके आँखों के नीचे सूजन है तो अंडे की जरुदी में मौझूद बिटामीन ए इसे ठीक करने में भी बदद करता है ओके फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही नेक्स वीडियो में हाजिर होंगे एक और रिमेडिस के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार